कि यहारी टीक चल रही है चलो लास्ट क्लास में ने बैक्वांडिंग पड़ा था बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक था अभी हम पढ़ेंगे हाइड्रॉलेसिस उसका में फंडा भी आपको सिखाऊंगा और बीसी एल त्री का हैड्रॉलेसिस का रियाक्शन बहु तो में बात है कि लॉजिक समझ में आ गया तो काफी सारी चीज़े तो आप खुछ से डिराइव कर फाओगी ठीक है तो चलो शुरू करते हैं तो हमारा जो रियाक्शन हम लोग को स्टार्ट करना पहला देज बीसी एल 3 प्लस वाटर गेवस वाट अब देखने में रियाक् हो कि पहली बाति कि नाम थीटेल में में समझते यह सब्सक्राइब्स यह वाटर का मोलीकूल है अगर किसी भी रीजन से किसी भी रीजन से ये बॉंड वाउड तूड गया तो मैं इस प्रोसेस का नाम रखता हूँ हाइड्रो लिस लाइसस का मतलब होता है ब्रेकिंग और हईड्रो मतलब पानी बेसिकली तो पानी के बॉंड का तूट जाना इस coldness hydrolysis अब वो किसी भी reason से हो सकता है तो मैंने BCL3 में पानी डाला और BCL3 की वज़े से पानी का bond टूट गया तो वज़ा तो बात में देखेंगे में बात यह है कि पानी का bond टूटा नग तो अगर पानी का bond टूटा तो आप उसको बोलो hydrolysis हो गया अब simple याद रखने वाली पहले चीज़ समझते हैं फिर मैं आपको धीरे धीरे इसका पूरा mechanism समझाओ पर आप ऐसा simple simple imagine करो कि पानी के अंदर भाई H प्लस भी होता है और OH भी होता है यह सिर्फ याद रखने का तरीका है तो ध्यान दो BCL3 में क्लोरीन के उपर माइनस वा नीच है तो क्लोरीन के उपर negative charge और hydrogen के उपर positive charge तो वो दोनों एक दूसरे को attract करेंगे अब आप एक काम करो आप 3 water molecules ले आओ तो आपको 3 H प्लस मिलेंगे और 3 OH मिलेगा तो क्लोरीन के उपर minus H के उपर plus तो एक तो आप HCl निकाल दो 3 वह positive or negative वापस में चुड़ गए अब इदर से बचा boron जिसके उपर plus 3 ही चार्ज होगा और इदर से बचा 3 OH तो यह वन गया B OH whole thrice और अगर आप ध्यान से देखो तो यह ही H3BO3 है boric acid very very famous इसी का नाम orthoboric acid भी है इसके उपर भी हम लोग आगे discussion कर लेंगे कि कब ortho बोलते हैं कब meta बोलते हैं कब pyro बोलते हैं तो वो सब discussions बाद में आएगी तो फिल हल boric acid का preparation very important फिर BCL3 का hydrolysis हुआ तो boric acid बना पहली बात तो यह समझ लो अब मैं इसका mechanism आपको दिखाता हूँ यह कहा है तो जिसको लिखना जल्दी से लिख लो video pause करके और मैं आगे बढ़ रहा हूँ चब तो अब हम लोग इसका discussion करेंगे तो last class के discussion थोड़ी सी इसमें use होगी आपको याद होगा कि हमने थोड़ा back bonding type का concept पढ़ा था और मैंने आपको यह बताया था कि यार boron की जरूरत fluorine तो पूरी कर देता है बट फिर chlorine उतनी पूरी नहीं कर पाता bromine उससे भी कम पूरी कर पाता है क्यों size difference अब आप यह समझो कि boron के पास अपना vacant और vital तो है तो अब अगर chlorine अपना लोन पेर किसी reason से नहीं दे पा रहा है या कम दे पा रहा है इधर से आया पानी पानी के oxygen के पास होते हैं दो लोन पेर अपना एक लोन पेर उसने boron को दे दिया यह दिया जा सकता है रैट तो boron के vacant 2P orbital में oxygen ने अपने लोन पेर को donate कर दिया यह बात understandable है easy है इस diagram को जल्दी से बना लो फिर मैं इसके ओपर थोड़ा वह discussion करूँगा तो अब मैं थोड़ा simple तरीके से इसको लिखता हूँ तो water ने अपना लोन पेर boron को दे दिया ठीक है अब जो लोन पेर देने की प्रोसेस है उसको बोलते है coordinate bond और हम लोगों ने पहले एक वीडियो में देखा हुआ है चलो मैं वापिस बता देता हूँ अगर एक atom A ने बी को अपना लोन पेर दिया as a coordinate bond तो coordinate bond बनने के बाद covalent जैसा ही होता है ठीक है बस पर कितना सा आ जाता है कि जहां पर arrow का head है न यह वाला arrow का head एक सेकिंड रूखो यह वाला इसको मैं head बोलता हूँ arrow head और इसको मैं tail बोलता हूँ तो जहां पर arrow head है वहाँ पर negative charge आ गया और जहां पर arrow का tail है वहाँ positive charge आ गया ठीक है तो अभी के लिए आप इस चीज़ को ऐसे समझो कि यह BCL3 था इस बोराउन पर negative आ चुका है और इस O पर positive आ चुका है ठीक है अब असली game समझना क्योंकि अगर आपको यह game समझ में आगी न तो वैसे तो हम इन और गयानिक पढ़ रहें बट आपको और गयानिक के भी बहुत सारे फंडे समझ में आ जाएंगे मेरी कोशिश यह है कि मैं और गयानिक के बहुत सारे वीडियो बना के डालू जाएंगे जिसमें वाटर का अडीशन और यह सब आपने देखा और अब आपको अपडिशन बहुत सारी चीज़ें तो लॉजिक होई है जब भी ऑक्सीजन ज्यान से सुनों चाहे मैं इन और गयानिक की बात कर रहा हूं सब पंडे से जब भी ऑक्सीजन अपना लोन पर कि है पॉजिटिव नहीं अब ऑक्सीजन ने सोचा कि यार मैंने अपना लोन पर बोरॉन को दे तो दिया मान लो उसकी हल्प करने के चक्कर में बट उसके चक्कर में मुझ पर पॉजिटिव चार्ज आ गया अब इस पॉजिटिव चार्ज को मुझे ठीक करना पड़ेगा तो अक्सीजन इलेक्ट्रॉन चीन लेगा हाइड्रोजन से और हाइड्रोजन को भगा देगा एज एच प्लस तो यह बहुत ही सिंपल सा फंड है ध्यान से सुनों ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के बीच में जो बॉन्ड बना हुए है इसमें दो इलेक्ट्रॉन होते हैं मैं वा आईडियली स्वीकिंग इन दोनों एलेक्ट्रॉंस को इग्जैक्ली बीच मरूना चाहिए था बट इलेक्ट्रो नेगेटिविटी ज्यादा होने की वज़े से यह दोनों एलेक्ट्रॉंस ओ की तरफ शिफ्ट हो गए तो हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉंस छीन लिया गया हा चार है hydrogen के पास एक ही तो electron था अगर कोई उसको छीन लेगा तो वो तो h plus की form में जाएगा ना और इसलिए h plus को proton बोलते हैं यह पता आपको h plus का दूसरा नाम है proton और इसलिए hcl जैसे acids जो होते हैं उनको तो बोलते हैं protic acids h2so4 को बोलते हैं डाई protic acid वहीं दो प्रोटन वाला ना दो h plus तो इसके उपर discussion हम लोग organic में करेंगे आप tension मतलो ठीक है तो फिलहाल oxygen ने अपने positive charge को ठीक करने के लिए electron चीन लिया किसे hydrogen से तो वो जो बोरॉन के उपर negative charge देखा chlorine ने तो chlorine को लगा यार निकलने का सही मौका है तो chlorine ने बोरॉन का electron चीन लिया और chlorine c l minus form में निकल लिया ठीक है पहले chlorine क्यों निकल रहा था पहले chlorine ये सोच रहा होगा कि यार बोरॉन बिचारे के पास वैसी electron की कमी है तो मैं उसका electron चीन की चला जाओंगा तो उसको और दिक्कत हो जाएगी बट यैसी chlorine ने देखा कि बोरॉन के पास अब negative charge आ चुका है तो फिर chlorine लेके निकल जाएगा ठीक है तो इदर से निकला c l minus उदर से निकला h plus तो आप ये बोल सकते हो कि भई अब साथ में देखो क्या हुआ यहां पर यहां पर फिर भी लोग लिखने के लिए उसको बोल देते हैं कि भई पर ये देखो जूड़ा हुआ तो एस दो निकलता वा अभी जिए अब साथ में देखो क्या हुआ यहां पर कौन कौन सा बॉलें टूटा ओन जूडव है यह वाला बॉल्द टूटा और यह वाला बॉल्द टूटा बटके जो नया बॉन्ड बना है वह बोरॉन के साथ ओ है तो एक सकीन ध्यान से देखते रहे न यह दो क्लोरीन है और एक हो है और एक हो के साथ एक है जुड़ गया है बोरॉन के साथ और वह वाला है तो बेसिकली स्पीकिंग यहां पर क्या हो रहा है अब एक सीएल की जगा एक है अब अगर मैं यही स्टेप तीन बार कर दूँ तो अभी मैं नेक्स लाइड में आपको करके दिखाता हूं तो बेसिकली स्पीकिंग क्या हो गया बोरॉन के पास तीन क्लोरीन हुआ करते थे जब आपने पानी डाला तो ऑक्सीजन ने लोन पर उसको दिया पूरा प्रोसेस जो मैंने लास्ट स्लाइड में आपको समझा दिया है तो क्लोरीन हटा और ओच आ गया अब अगर मैं वापिस पानी डाल दूँ तो एक और सील हट जाएगा एक और ओच आ जाएगा फिर मैं वापिस पानी डाल दूँगा तो मैं दो बार ऐसा करूँगा तो दो पानी डाल दिया मैंने ठीक है टू टाइम्स आप रिपीटिट सु एवेंचेली की सारे क्लोरीन संदी अएंगे साच और हाहले पास बन जायेगा बी ओएच ओल्ध ठैक है और में लाख होल्त रईस। इस्थू ही जा बारीं गार्स का नाम है ओर तो बोरीग असट्यण principle पे बहुत सारी और processes आएंगी तो I hope आपको hydrolysis समझ में आ गया होगा अब इसी hydrolysis का application मैं carbon family के भी कुछ compounds पर आपको करके दिखाऊंगा तो देखो पी ब्लॉक चल रहा है हम लोग boron family की reactions पढ़ रहे हैं जो जो अगर आपको समझ में आगे तो अब मैं next video में इसी से related hydrolysis reactions कुछ और compounds के लिए आपको करके दिखाता हूं ठीक है तो next video याद से देख लेना है चाल अभी के लिए take care bye bye